ओम नमो नारायण। नमस्कार दोस्तों, मैं नीतू, मेरे चैनल में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे हल्दी। हल्दी औषधि गुणों से भरपूर है, ये तो हम सभी जानते हैं। मैंने एक शॉर्ट वीडियो हल्दी पे बनाई थी, जिसका व्यूज़ दो मिलियन के करीब है। उसमें सभी लोगों ने बोला इसे आप डिटेल में बनाइए, तो इसी वजह से मैं ये हल्दी वाला वीडियो डिटेल में बना करके अपलोड कर रही हूँ। हल्दी, जिस तरह हल्दी के औषधीय गुण बहुत मात्रा में होती है, उसी प्रकार ज्योतिष शास्त्र में भी हल्दी का बहुत बड़ा महत्व है। हल्दी को ज्योतिष शास्त्र में सुख समृद्धि की वृद्धि का कारक माना गया है। इसलिए जब भी लड़कियों की शादी होती है तो उन्हें हल्दी की एक छोटी सी पोटली दी जाती है, ताकि वो जिस तरह से मायके में खुशियाँ बिखेरती है, उसी तरह ससुराल में भी जाकर वो खुशियाँ बिखेरे। हल्दी हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण स्थान रखता है। हल्दी के बिना कोई भी शुभ काम नहीं होता है। हल्दी से जुड़े बहुत सारे उपाय हैं। ज्योतिष शास्त्र में काली हल्दी को भी लेकर के कुछ उपाय बताए गए हैं। वास्तव में कहा जाए तो हल्दी का संबंध बृहस्पति ग्रह से है। अगर आपका गुरु ग्रह सही रहेगा तो आपके ऊपर कभी भी कोई परेशानियाँ नहीं आएंगी। अगर आपका गुरु ग्रह सही रहेगा तो धन संबंधित परेशानियाँ नहीं होंगी, मानसिक परेशानियाँ नहीं होंगी, जीवन में सफलता ही मिलेगी। तो गुरु ग्रह को सही करने के लिए हम छोटे-छोटे हल्दी के टोटके या उपाय कर सकते हैं। आप अगर इस पर विश्वास करते हैं तभी आप कीजिएगा, अन्यथा नहीं कीजिएगा। तो चलिए हम देखते हैं हल्दी के छोटे-छोटे से उपाय जो हमारे जीवन को सुखमय और खुशियों से भरा बना सकती है। तो चलिए देखते हैं।
घर में पैसों की तंगी रहती है, बरकत नहीं हो रही है, पैसा आ तो रहा है पर रुक नहीं रहा है, मानसिक तनाव बना हुआ है, इसके लिए आपको ये उपाय करना है। आपको हल्दी, गांठ वाली हल्दी लेनी है, इस तरह की आपको हल्दी लेनी है। उसके बाद आपको एक पीला कपड़ा लेना है, या पीला कपड़ा ले सकते हैं या लाल कपड़ा ले सकते हैं। उसमें आपको सात हल्दी की गांठें रखनी हैं। साथ में आपको एक नमक की डली रखनी है। इस तरह का आपको नमक रखना है, सेंधा नमक रखना है। फिर आप इससे पोटली को बांध दें मौली से बाँध दें या पीले रंग के धागे से बाँध दें। बांधने के बाद आपको किसी कटोरी में इसे रखना है। रखने के बाद आपको किसी भी ऊंचाई वाले स्थान पे कॉर्नर में इसे रख देना है, कोने में रख देना। अगर कोना उत्तर पूरब का हो यानी कि नॉर्थ ईस्ट का हो तो सबसे बढ़िया है। अगर ये काम आप थर्सडे यानी कि गुरुवार को करें या फ्राइडे को करें तो ज़्यादा अच्छा है। इस उपाय को करने से आपके मानसिक तनाव दूर होंगे, पैसा रुकेगा और घर में शांति बनी रहेगी। दूसरा उपाय ये है, ये उपाय व्यापार करने वालों के लिए है। अगर आपका व्यापार सही से नहीं चल रहा है, आपके व्यापार में लॉस हो रहा है, हानि हो रहा है, तो आप काली हल्दी का उपाय करें, इससे आपको बहुत लाभ मिलेगा। आपको काली हल्दी लेना है, इसे पीस लेना है, या आप पीस सकते हैं या पाउडर बना सकते हैं। उसके बाद आपको इसमें थोड़ा सा केसर मिलाना है और थोड़ा सा आपको इसमें गंगा जल मिलाना है। ये काम आपको प्रथम बुधवार यानी कि शुक्ल पक्ष के बुधवार को करना है। आपको बुधवार के दिन, प्रथम बुधवार के दिन इसे ले जा कर के जहाँ व्यवसाय है आपका, वहाँ मशीन का प्रयोग होता है, वहाँ पर उस मशीन में आपको इससे हल्दी से, काली हल्दी से स्वास्तिक बनाना है। ऐसा करने से मशीन सुचारू रूप से चलने लगेगा और आपकी व्यवसाय में तरक्की होगी, वृद्धि होगी और आपका व्यापार चलने लगेगा। पूजा करते समय कलाई में या गर्दन पर छोटी सी हल्दी का टीका लगा लें, इससे आपका बृहस्पति मजबूत होगा और आपकी वाणी में भी मजबूती आएगी। हल्दी का दान करना बहुत ही शुभ माना गया है। हल्दी का दान करने से हमारे ऊपर जितने भी स्वास्थ्य संबंधित परेशानियाँ हैं सभी दूर होती हैं और गुरु ग्रह में अनुकूलता आती है। अपने घर की बाउंड्री के दीवार पर हल्दी का एक रेखा बना दीजिए। ऐसा करने से नकारात्मक शक्तियाँ आपके घर प्रवेश नहीं करेंगी। अगर विवाह के योग नहीं बन रहे तो भगवान विष्णु और लक्ष्मी माँ के प्रतिमा के पीछे हल्दी की पुड़िया छुपा कर के रखने से अतिशीघ्र विवाह होता है।